ततकाल न्यूज लाइफ के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन प्रिस कीजिए नमस्कार मैं हूँ सोनिका और आप देख रहे हो ततकाल न्यूज लाइफ बारिश के मोसम के बाद डेंगू का खत्रा काफी बढ़ जाता है जिसके कारण महाराश्य के नाकपूर के अलग-अलग इलागों में जाकर युवाओ की एक टीम ने लोगों को जागरू करने का फैस्ता लिया है महाराश्य में बीते दिनों से लगातार काफी बारिश देखने को मिली है जिसके कारण अब यहाँ डेंगू का खत्रा बढ़ता जा रहा है लेकिन प्रशाशन के साथ ही कुछ तानिय संस्ता सजक हो गई है नागपूर के युवकों की एक टीम लोगों को डेंगू से बचाने के तरीके अपना रही है महाराश्य के नागपूर में डेंगू के खत्रे को कम करने के लिए युवकों की एक टीम लोगों को जागरूप करने का काम भी कर रही है इसके लिए टीम के मेंबर लोगों को किटानू नाशक छिड़काओ और डेंगू के बचाओ के लिए क्या करे और क्या ना करे इसकी जागरूपता दे रहे है जनहीट टीम के अभिजेज ज्जा का कहना है कि डेंगू फैलाने के मद्धे नजर हमारी टीम जागरूटा फैलाने के लिए अलग-अलग इलाकों में जा रही है हाली में महारास्ट के बंडारा जिले में रहने वाले एक युवक को डेंगू के इलाज के लिए नाकपूर के नीजी अस्पतान में भर्ती किया गया था जहां डेंगू के कारण उनकी मौत हो गए जिसके बाद बंडारा जीले में हड़कम फमच गया और लोगों को साफ सफाई का खाया रखने के लिए कहा गया बतादे की मादा एडिस इजिप्ती मचर के काटने से डेंगू होता है जिसके कारण शुरुआत में आने वाला बुखार का समय पर इलाज नहीं करने के कारण यह घातक साबित हो जाता है वेही इससे बचाव के लिए साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए इसके साथ ही घर के आसपस किसी भी तरह के पानी को भी जमा नहीं होने देना चाहिए